नमस्कार, आज बना रहे kaddu ki sabji. kaddu जिसको कदीमा भी बोला जाता है, कोहरा बोला जाता है, भोपला बोला जाता है। आप लोग बताइए कि आप लोगों के स्टेट में इसको क्या बोला जाता है। हम लोग इसको kaddu या कदीमा बोलते हैं, कोहरा भी बोला जा, हम लोग बोलते हैं इसको। तो इसको सबसे पहले अच्छे से धो करके इसके दो टुकड़े कर लेते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है kaddu और बहुत ही खाने में भी टेस्टी और स्वास्थ्य के लिए तो इसमें बहुत सारे गुण हैं। इसके बीज, इसके बीजे में, इसके छिलके में, सब चीज़ में ये गुणों से भरपूर है kaddu. तो इसको छील लेते हैं और छील के आप अपने हिसाब से टुकड़ा थोड़ा बड़ा या छोटा रख सकते हैं। इसको अच्छे से छील लिए और अब देखिए इसमें जो ऊपर का गुदा था उसमें से जो बीजा है उसको निकालें। ये बीजा ना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है। आप लोग जो सुनते होंगे जिनको वजन घटाना है वो इस बीज को ड्राई रोस्ट कर लें कढ़ाई में, उसको खाएं। सूरजमुखी का बीज के साथ ये भी आजकल तो आप लोग यूट्यूब चैनल या कहीं भी बहुत जगह देखते होंगे, सुनते होंगे कि इसके कितने सारे फ़ायदे हैं। तो कभी भी कदीमा के बीज को फेंके नहीं, उसको हमेशा ड्राई रोस्ट कर लें या जब आप कढ़ाई में tadka लगाने लगते हैं तो उस समय हल्का सा भून करके इसको निकाल लें, तो दोनों पर्पस सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि जनरली लोग क्या करते हैं ना, सब्जी में उसका काम होता नहीं तो निकाल के फेंक देते हैं। लेकिन आप लोग आइंदा इसको फेंका नहीं कीजिए, इसको अपने खाने के लिए रख लिया कीजिए। तो देखिए मैंने kaddu को थोड़ा सा छिलका लगा रहने दिए थे, थोड़ा सा छिलका छील लिए थे, दोनों को काट लिए छोटे छोटे पीस में। इसको हम sarso tel में बनाएंगे। यहीं पे आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ मेरे को सपोर्ट कीजिए, जिसमें आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आपको जा मेरे चैनल का सब्सक्राइब बटन दबाना है और वीडियो पसंद आता है तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें वीडियो को। और वीडियो में क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद आया वो भी बताएं। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो इस tadka में मैंने सिर्फ methi और थोड़ा सा जीरा लिया है। ये सूखी लाल मिर्च है। methi का tadka में ज़रूर लगाएं kaddu में, उससे ना इसका फ्लेवर और बढ़ जाता है। आप लोग शादी ब्याह भंडारे में खाते होंगे तो वो methi का ही फ्लेवर रहता है जो इसके स्वाद को और बढ़ा देता है। अब इसमें लौक डाल दिए kaddu. ये पीला वाला kaddu है, वो लाल पका हुआ वाला नहीं है। तो इसको अच्छे से ये अपने आप पानी छोड़ देता है, जल्दी ही बन जाता है। तो इसको अच्छे से भून लेते हैं। हल्दी, चौथाई चम्मच, बिल्कुल थोड़ा। मैंने थोड़ा सा kali mirch powder भी डाला है इसमें। ये बिल्कुल कम मसाले में, लेकिन खाने में उतने ही टेस्टी रहते हैं। इसको आप चावल के आटा के जो रोटी बनती है उसके साथ खाइए या ऐसे भी खाइए। जिनको kaddu पसंद है उनको तो किसी भी फॉर्म में पसंद आता है, लेकिन जिनको नहीं भी पसंद है ना, वो भी आप उनको मेरे तरीके से बना के खिलाएं तो ज़रूर पसंद करेंगे। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ने लगा है kaddu. अब इसमें namak स्वाद अनुसार मैंने डाल दिया। जब थोड़ा पानी छोड़े ना तब namak डालिए, क्योंकि थोड़ा ये भुना जाता है ना बिना namak के, तो अच्छे से इसकी भुनाई हो जाती है।
देखिए बिना namak
namak और ये में ही बिना पानी के ही देखिए कितना पानी छोड़ने लगा है। तो इसको आपको दबा के भी दिखाते हैं, ये अच्छे से पक गया है। इसमें सिर्फ मैंने अभी तक हल्दी ही डाला है। इसको पहले namak बिल्कुल भी ना डालें, उससे क्या होता है ना, kaddu लौकी ये सब चीज़ ऐसी होती है ना जो पानी खुद ही छोड़ने लगता है, इसलिए थोड़ा सा जब ये भुना जाए तेल में तब हमेशा उसके बाद ही namak डाला करें। देखिए कितने अच्छे से पानी और छोड़ दिया, namak तो डाल ही चुके हैं। इसको ढक ढक के पका लेते हैं। गावटी लौकी रहता kaddu रहता है ना, तो वो क्या होता है कि और ज़्यादा पानी छोड़ता है, लेकिन ये शहर में आजकल थोड़ा सा हाइब्रिड जाता है या थोड़े बहुत दिन के हो जाते हैं kaddu वगैरह, तो वो उतना पानी नहीं छोड़ता है। फिर भी ये पूरी तरीके से पक गया है। देखिए हाथ से दबा के आप लोगों को दिखा रहे हैं, पूरा गल गया है। अब इसमें थोड़ा सा खट्टा के लिए मैंने इमली लिया है, जिसको थोड़ा गलने के लिए पानी में रख दिया था। इमली को अच्छे से मैश करके उसका एक से दो चम्मच पानी, ज़्यादा नहीं यूज़ करना है। ये बहुत ही छोटा चम्मच से मैंने लिया है। सब मिला के दो से तीन चम्मच ये है। जो छोटा वाला चम्मच जो होता है ना टेबल स्पून, उससे मैंने emli ka pani और अब लास्ट में laal mirch powder. शुरू में laal mirch powder डालने से क्या होता है ना कि सब्जी काली हो जाती है, इसलिए जब आप emli ka pani लास्ट में डालें, जब सब्जी अच्छे से गल जाए तब उसमें laal mirch powder डालें, तो देखिए कितना अच्छा कलर है। तो एक बार ज़रूर मेरे तरीके से बनाइए और देखिए देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। मैंने आप लोगों को सर्व करके दिखाया है। इस पे सिंपल सा धनिया एक पत्ती से गार्निश कीजिए। इसको पूरी के साथ खाइए, चावल के आटा के रोटी के साथ खाइए। ये मैंने खट्टा और तीखा बनाया है kaddu.
kaddu स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा है तो ज़रूर बनाएँ, खाएँ और कैसा बना मेरे तरीके से ज़रूर बनाएँ और कैसा बना ये भी बताएँ। Thank you. और हाँ, मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।